संतुलित भोजन हमारा शरीर एक मशीन के तरह कारे करता है, जिस तरह किसी मशीन को अच्छे तरीके से चलाने के लिए इंधन के आवश्रक्ता होती है. उसी तरह हमारी शरीर रूपी मशीन को चलाने के लिए हमें भोजन और पानी के आवश्रक्ता होती है. चलने फिरने, खेलने कूदने और पढ़ने लिखने जैसे विभेने क्रिया कलापों के लिए आवश्चक उर्जा हमें भोजन से ही प्राप्थ होती है भोजन हमारे शरीर को शक्ती एवं सफूर्ती प्रदान करता है क्या आप जानते हैं कि भोजन सिर्फ हमारे शरीर को उर्जा ही नहीं देता बलकि हमारी शारिर क्रियाओं को भी नियंत्रत करता है यह शरीर को स्वस्थ रखता है इसके अलावा यह देनिक कारों के दौरान शरीर के अंगों इवं मास पेशियों में हो रही क्षती की पूर्ती भी करता है भोजन का अच्छा या बुरा प्रभाव सीधे हमारे शरीर पर पड़ता है यदि संतुलित भोजन लिया जाएं तो अनेक प्रकार के शाररिक रोगों से बचा जा सकता है कहने का तात्पर यह है कि अच्छे स्वास्त के लिए संतुलित भोजन अत्यंत आवश्चक है संतुलित भोजन की परिभाशा हम इस प्रकार दे सकते हैं वह भोजन जिसमें सभी आवशक पोशक तत्व उचित मात्रा में मौजूद होते हैं, उसे संतुलित भोजन कहते हैं। आईए अब इन आवशक पोशक तत्वों के विशे में जानें। पहला कार्बो हाइड्रेड इससे हमारे शरीर को उर्जा प्राप्थ होती है। यह अनाजों, गेहूं, चावल, बाजरा, मक्का, दाल आदी में और सबजियूं, आलो, शकरकंद आदी में तथा मीठे, खादे पदार्थ हूं, चीनी, गुड़ आदी में भरपूर मिलता है। कार्बो हाइड्रेड की कमी से व्यक्ती शरीर में कमजोरी महसूस करता है। वसा वसा भी शरीर को उर्जा प्रदान करने का कारे करती है। शरीर में कार्बोहाइडरेट की मात्रा आवशक्ता से अधिक होने पर अधिरिक्त कार्बोहाइडरेट वसा में परिवर्तित हो जाता है। वसा हमें मुख्य रूप से देल, मखन, दूद, घी, अंडा, बादा, मादी से प्राप्ध होती है। वसा की अधिक्ता से व्यक्ति को मूटा बेकी शिकायत हो जाती है प्रोटीन प्रोटीन हमारी शाररिक वृद्धी के लिए अत्यांतावशक है इससे हमारे शरीर का उचित विकास होता है हमें दूद, घी, डाल, अंडा, मचली, सोया बीन आदी से प्रोटीन प्राथ होता है प्रोटीन की कमी से शरीर का विकास रुख जाता है वितामिन शरीर को निरोग रखने के लिए भोजन में वितामिन का होना तिनतावशक है वितामिन कई प्रकार के होते हैं इनमी से कुछ विटामिन हमारे लिए अत्यधिक महत्वपूर्ण है जैसे विटामिन E यह हमारी आँखों को स्वस्थ रखता है और संक्रामक रोगों से भी हमारा बचाव करता है हरी सबजियां इसका प्रमुक स्रोथ है इसके अलावा यह दूद, गाजर, मक्षन, फल इत्यादी से भी प्राप्त होता है विटामिन C यह हमारी तवचा एवं मसूडों को स्वस्थ रखता है खटे फल इसके प्रमुक स्रोथ है जैसे संत्रा, नीम्बू, आमला, मौसम्मी आदी इसके अलावा टमाटर, प्याज, अंकुरित, चना एवं दालों में भी विटामिन C मिलता है इसकी कमी से सकर्वी एवं पाइरिया जैसे बीमारियां हो जाती है विटामिन D यह हमारे दांतों और हड्डियों को मजबूत रखने के लिए आवश्चक है इसका साबसे अच्छा स्रोथ धूप है इसके अलावा यहां में दूद से भी प्राप्त होता है विटामिन D की कमी से बच्चों में रिकिट्स नामक बिमारी हो जाती है खनेज लवण Mineral Salt खनेज लवण हमारे शरीर को स्वस्त रखने में महत्व पूर्ण भूमिका निभाते हैं क्लोरीन आयोडीन और आयरन तत्वों की हमारे शरीर को प्रमक रूप से आवश्चक्ता होती है क्लोरीन हमें नमक से प्राप्त होता है आयोडीन हमें समुद्री भोजन तथा आयोडीन युक्त नमक द्वारा प्राप्त होता है। आयरन तत्व हरी पत्तेदार सबजियों से मिलता है। आयोडीन की कमी से घेंगा, गावटर और आयरन तत्व की कमी से एनीमिया नामक बिमारी हो जाती है। इन खनिज लवणों के अलावा कैल्शियम और फोस्फोरस जैसे खनिज लवण भी हमारे शरीर के लिए आवश्चक हैं। इनसे हमारे दांत एवं हड्डिया मस्बूत होती हैं। इनका प्रमुक्सरोत दूद एवं उससे बनने वाले पदार्थ हैं। ये सारे पोशक तत्व हमारे शरीर के लिए आवश्चक हैं। तीखा मसालेदार, मिर्च, अधिक देल, घी से बना खाना तथा तला भुना भोजन हमारे लिए नुक्सान दायक है। इसके अतिरित, बर्गर, पीज़ा, चावमिन, आदिया सभी हमारे स्वास्थ को नुक्सान पहुंचाते हैं। ये जंक फूड कहलाते हैं। जंक फूड स्वादिष्ट भले ही प्रतीत हूं। परंतु स्वास्थ की दृष्टी से इस प्रकार का भोजन हानिकारक ही होता है। इसका मतलब ये बिलकुल नहीं कि हमारा भोजन स्वादिष्ट नहीं होना चाहिए। हमेशा ये बात याद रखें कि भोजन में स्वाद तो होना चाहिए परुंतु स्वाद के लिए भोजन नहीं होना चाहिए हमारे शरीर को जल की भी पर्याप्त मातरा में आवशकता होती है एक वयस्क व्यक्ति को प्रति दिन दस से बारा गिलास पानी जरूर पीना चाहिए साथ ही भोजन और पानी के बीच कम से कम आधे घंटे का अंतर अवश्य रखना चाहिए इस प्रकार हमने जाना कि संतुलित भोजन एक स्वस्थ शरीर के लिए अतीमात्व पूर्ण है इसके बिना शरीर को स्वस्थ और हृष्ट पुष्ट रखना संभव नहीं है अता भोज्य पदार्थ का चयन उनसे प्राप्त होने वाले पोशक्तत्वों को ध्यान में रखते हुई ही करें संतुलित भोजन की गुणवत्ता एवं मात्रा प्रतीक व्यक्ति के लिए विशिष्ट होती है इस द्रिष्टी से इस संबंध में किसी आहार विशिषग्य से परामर्ष लेना अधिक उप्युक्त है याद रखें जो भोजन हम करते हैं उसका प्रभाव हमारे शरीर और मन दोनों पर पड़ता है अतह शारिरिक और मानसिक स्वास्त के लिए हमी संतुलित भोजन अवश्य करना चाहिए